दोस्तों स्वागत है आपका खास खबरे आपका अपना न्यूस चैनल देश और दुनिया की खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और लेटस्ट खबरे सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन को हित करना न भूले 42 साल से इस महिला को घेरे हुए है नाग वजह जानकर हैरान रह जाएंगे आप दोस्तों जैसा की हम जानते हैं इंसान सापों से बहुत ज्यादा भई खाते हैं इंसानों को सापों से जितना भई लगता है उतना शायद ही किसी चीज़ से लगता हो हिंदू धर्म के मुताबिक नागों को भूलेनत का दूप कहा जाता है इसी कारण उनसे लोग बहुत ज्यादा भई भीत हो जाते हैं तो दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी सची कहानी बताने जा रहे हैं जो की एक महिला की है जो 18 साल की उम्र से ही नागों का शिकार बनती आ रही है तो आईए दोस्तों जानते हैं इसके बारे में दोस्तों इस महिला का नाम कलादेवी है, यह पंजाब की चंडीगर में रहती हैं इस समय इनकी उम्र करीब साट साल हो गई है, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस महिला को 18 वर्ष की उम्र से ही सांप काटते आ रहे हैं साट साल की उम्र तक इस महिला को सांपों ने करीब 151 बार कटा है कभी कभी सांपों के डर से ये महिला मंदिर में ही सो जाया करती थी जब ताक वह शिवजी के उस मंदिर में रहती थी तब तक सांप उन्हें नहीं काटता था लेकिन जैसे ही वह उस मंदिर से घर के लिए निकलती उसी समय साप आकर उन्हें काट लेते थे पहले जब उन्हें साप काटते थे तब उनको जंगली दवायों से इलाज कर दिया जाता था लेकिन अब जब भी उन्हें साफ काटते हैं, तब उन्हें हॉस्पिटल में ले जाया करते थे. गौरतलब है कि इन्हें इतने बार सापों के काटने पर भी कई बारवह हफ्तों और महीनों तक बेहोश पड़ी रही पर फिर भी इतने दिनों तक बेहोश रहने के बाद भी मौत से लड़कर भी कई बारवह जीवित बाज गई